विधानसभा चुनाव को लेकर तैयारियां शुरू, विजय संकल्प यात्रा की तैयारी, जेपी नड्डा करेंगे विजय संकल्प यात्रा का शुभारंभ। Uttarakhand में चुनावी दौरे लगातार जारी, दिल्ली सरकार के कैबिनेट मंत्री राजेंद्र गौतम पहुंचे रानीपुर, जनसभा को किया संबोधित। चमोली में सड़क से वंचित है पाना और ईरानी गांव के लोग, विरोध करने के लिए अपनाया नायाब तरीका, कंधे पर मोटरसाइकिल रखकर गांव तक पहुंचाया। गदरपुर में केंद्र सरकार के फैसले का स्वागत, आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं ने जाहिर की खुशी, कहा विवाह की उम्र 21 वर्ष का फैसला काबिल तारीफ। नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India और आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। हरिद्वार में आने वाले विधानसभा चुनाव की तैयारियों को लेकर बीजेपी ने अपने चुनावी कार्यक्रम शुरू कर दिए हैं, जिसके तहत बीजेपी की तरफ से प्रदेश भर में विजय संकल्प यात्रा निकाली जा रही है। इसकी शुरुआत हरिद्वार से बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा और मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी की तरफ से की जाएगी। बीजेपी Uttarakhand में अपने चुनावी अभियान के तहत विजय संकल्प यात्रा का शुभारंभ कल हरिद्वार के पंत द्वीप पार्किंग से करने जा रही है, जिसकी शुरुआत बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा और प्रदेश के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी करने जा रहे हैं। तो बीजेपी ने चुनावी कार्यक्रम शुरू कर दिए हैं और इसी कड़ी में कल एक विशाल यात्रा का जो संकल्प है वो लिया हुआ है। विजय संकल्प यात्रा की तैयारियां जोरों पर हैं। जेपी नड्डा इस कार्यक्रम की शुरुआत करेंगे, मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी यहां पर मौजूद रहेंगे।
कल हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय जेपी नड्डा जी, हमारे मुख्यमंत्री जी इस हरिद्वार में आ रहे हैं और हरिद्वार से गढ़वाल मंडल की विजय संकल्प यात्रा का उद्घाटन होना है, जिसका रथों का पूजन आज होना है। और कल यहाँ पंतद्वीप मैदान पर माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी की एक जनसभा भी होगी और यहीं से वो रोड शो के रूप में परिवर्तित होकर के नगर में भ्रमण करेगी। तो मुझे लगता है कि जनसभा को लेकर के, रोड शो को लेकर के कार्यकर्ताओं में ज़बरदस्त उत्साह है और हज़ारों हज़ार की संख्या में कल कार्यकर्ता यहाँ आएंगे, माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को सुनेंगे, माननीय मुख्यमंत्री जी को सुनेंगे।
तैयारियां क्या है, कितना बड़ा मंच बना रहे हैं, कितने लोग रहेंगे मंचों पे, किस तरह?
मंच पर चूंकि ये गढ़वाल मंडल की है और इसमें हमारे इस जिले के सभी माननीय विधायकगण रहेंगे, हमारे प्रदेश पदाधिकारी रहेंगे और मंच बनाने का काम जोरों शोरों से है, कुर्सियां लगाने का काम बहुत जोरों से, पूरे शहर में फ्लैक्स, बैनर, होर्डिंग्स, झंडे पूरे शहर को हमने पाट दिया है, तोरण द्वार बनाए गए हैं उनके स्वागत के लिए। वो माँ गंगा जी का पूजन भी संभवतः हर की पौड़ी पर जो एक सूक्ष्म पूजन होता है, माँ गंगा जी का आशीर्वाद भी लेंगे।
Uttarakhand में चुनाव का दौर तेजी के साथ बढ़ने लगा है, जिसके चलते सभी पार्टियों के बड़े-बड़े नेता और स्टार प्रचारक Uttarakhand में पहुंच रहे हैं। विधानसभा रानीपुर से आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी प्रशांत राय को मजबूत बनाने के लिए दिल्ली सरकार के कैबिनेट मंत्री राजेंद्र गौतम रानीपुर विधानसभा के गांव रोशनाबाद हेतमपुर पहुंचे, जहां उन्होंने एक जनसभा को संबोधित किया और कहा कि आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी प्रशांत राय के व्यक्तित्व और आम आदमी पार्टी की नीयत से आवाम जुड़ चुकी है। इसका प्रमाण रोशनाबाद हेतमपुर में प्रशांत राय और उनके समर्थकों और ग्रामीणों के भारी उत्साह से देखने को मिल रहा है।
मैं समझता हूँ कि Uttarakhand के को एक राज्य बनाने का एक लंबा संघर्ष Uttarakhand के लोगों ने किया और विशेष रूप से उसमें महिलाओं की भागीदारी बहुत ज्यादा थी और बड़े संघर्ष के बाद Uttarakhand को राज्य बनवाने में कामयाब तो हुए, लेकिन Uttarakhand को लेकर जो सपने Uttarakhand के लोगों ने देखे थे, माताओं बहनों ने देखे थे, वो सपने पूरे नहीं हुए। बीजेपी और कांग्रेस लगातार बारी बारी से यहाँ चुनाव जीतती है, चुनाव से पहले घोषणा पत्र में अपने वायदे करती है और चुनाव जीतने के बाद अपने वायदों को पूरा नहीं करती है। तो आज Uttarakhand के अंदर लोग चाह रहे हैं कि कोई ऑप्शन आए, उनके पास ऑप्शन नहीं था, आज ऑप्शन के तौर पर आम आदमी पार्टी आ गई है। दिल्ली बिजली नहीं बनाती, Uttarakhand की सरकार बिजली बनाती है, लेकिन Uttarakhand के अंदर जितने महंगी बिजली मिल, मिल रही है लोगों को, उससे बहुत ज्यादा सस्ती बिजली दिल्ली में मिल रही है। हमने अगर कहा है हम 300 यूनिट बिजली फ्री करेंगे तो हमने 200 यूनिट बिजली दिल्ली में फ्री करके दिखाई है, लगातार चल रही है।
सनातन धर्म की रक्षा के लिए आज हरिद्वार के वेद निकेतन धाम में तीन दिवसीय धर्म संसद का शुभारंभ हुआ। जूना अखाड़े के महामंडलेश्वर यति नरसिंहानंद गिरी की देखरेख में शुरू हुए धर्म संसद में सैकड़ों की तादाद में संत और आम लोग शामिल हुए। धर्म संसद के तीसरे दिन संसद एक धर्म आदेश जारी करेगी जो केंद्र सरकार को भेजा जाएगा। सनातन धर्म की रक्षा के लिए शुरू हुए तीन दिवसीय धर्म संसद के विषय में बताते हुए जूना अखाड़े के महामंडलेश्वर स्वामी यति नरसिंहानंद गिरी ने कहा है कि दो हज़ार उनतीस तक भारत का प्रधानमंत्री एक गैर हिंदू बनना तय है, जिससे बचने के लिए यह संसद हिंदू धर्म की रक्षा के लिए क्या किया जाए इस पर विचार करने के लिए बुलाई गई है। तो सैकड़ों की तादाद में यहाँ पर संत पहुंचे हुए नजर आए हैं। तीन दिवसीय धर्म संसद का यहाँ पर आयोजन किया गया था।
एजेंडा केवल एक है, 2029 में भारत का प्रधानमंत्री मुसलमान बनने वाला है। उससे पहले हम अपनी तैयारी कर लें कि हम क्या कर सकते हैं। अगर हम 2029 से पहले कुछ भी नहीं कर पाए तो सनातन के विनाश को फिर कोई नहीं रोक सकेगा। ये बहुत दुखद होगा। और ये युवा सन्यासी जो मेरे साथ खड़े हुए हैं, इनके कंधों पर इसका पूरा बोझ है।
यही लोग धर्म संसद कर रहे हैं, मैं तो केवल यहाँ पे कैटलिस्ट के रूप में हूँ। अब स्वामी धर्मादेश भी महाराज जी और अमृतानंद जी जो सब युवा सन्यासी मिलकर तैयार करेंगे। हम अपनी बात इनके दिलों तक पहुंचा चुके कि इस्लाम से लड़ना बहुत जरूरी है और अब ये आग सबों के दिलों में आ गई है। मेरा काम यहीं तक था, अब मैं लड़ने के लिए आगे चलूंगा। महाराज जी सब काम ये तो धर्म का काम धर्माचार्य करेंगे।
जो धर्म है सनातन धर्म, सनातन धर्म के विनाश को हम कैसे बचाएंगे? जिसको हम लोग मीडिया में सुन सुन करके पक गए, दो ही चीज़ सुने कि हम सेकुलर हैं और दूसरी चीज़ सुने कि हम शांति प्रिय मजहब के बड़े सम्मान करते आए, और हम देख रहे हैं हम कटते चले जा रहे हैं, बढ़ते चले जा रहे हैं, ख़त्म होते चले जा रहे हैं। अब हमारे पास उपाय क्या है? आप लोग अगर महाराज जी की बात को आपको गलत लगता है तो एक ही बार गृह मंत्री बना था, उसने अपनी बेटी का नकली अपहरण कर, करवा करके क्या क्या करवाया, कितने आतंकवादियों को छुड़वा दिया, किसको पता नहीं है हमारे देश में। अगर देश को बचाना है तो हमें स्वामी जी के वचनों का पालन करना पड़ेगा अक्षरशः। हम स्वामी जी के साथ खड़े हैं।
सरकार सेकुलर होती है और सरकार से इस तरह की अपेक्षा करना भी नहीं चाहिए। उसी में से कोई वीर बहादुर निकल जाता है आसाम के मुख्यमंत्री की तरह, जो तत्काल, और यह गौरव है कि ऐसे मुख्यमंत्री हमारे पास हैं। Uttarakhand के मुख्यमंत्री भी कुछ ऐसा करेंगे तो हम लोग उनके साथ खड़े होंगे। हम लोग सबके हैं, हम लोग किसी दलगत राजनीति से ऊपर उठ करके संपूर्ण हिंदू समाज की रक्षा, संरक्षा और सुरक्षा करना और हिंदू राष्ट्र की रचना करना, यही इस धर्म संसद का उद्देश्य है।
लालकुआं स्टोन क्रशरों पर कम किराया देने और राज्य सरकार पर रॉयल्टी कम न करने का आरोप लगाते हुए सैकड़ों खनन व्यवसायियों और गोला खनन मजदूरों ने मोटा हल्दू चौराहे पर महापंचायत कर सरकार के खिलाफ आर पार की लड़ाई का ऐलान किया। उन्होंने चेतावनी देते हुए कहा कि अगर दो दिन के अंदर मामले में राज्य सरकार की तरफ से उचित कार्रवाई नहीं की गई तो सभी खनन व्यवसायी भूख हड़ताल पर बैठने के लिए मजबूर होंगे और आने वाले दिनों में प्रधानमंत्री मोदी के दौरे का विरोध कर कार्यक्रम में आत्मदाह करने के लिए भी बाध्य होंगे, जिसकी जिम्मेदारी शासन प्रशासन की ही होगी। तो लाल कुआं की तस्वीरें जहां पर स्टोन क्रशरों और मजदूरों कहीं ना कहीं परेशान नजर आ रहे हैं। उनका कहना है कि मानदेय नहीं बढ़ाया जा रहा है और इसकी वजह से उन्हें कई दिक्कतों का सामना भी करना पड़ रहा है। ऐसे में उनकी मांगे नहीं मानी जाती तो वो भूख हड़ताल को जारी रखेंगे और इसके साथ ही वो आत्मदाह की भी कोशिश कर सकते हैं। दरअसल लालकुआं स्टोन क्रशरों पर कम किराया देने और राज्य सरकार पर रॉयल्टी कम न करने का आरोप लगाते हुए सैकड़ों खनन व्यवसायियों और गोला खनन मजदूरों ने मोटा हल्दू चौराहे पर महापंचायत कर सरकार के खिलाफ आर पार की लड़ाई का ऐलान अब कर दिया है।
जब तक क्रशर स्वामियों से हमारी वार्ता कराकर हमारे भाड़े तय नहीं किए जाएंगे तब तक यह आंदोलन जारी रहेगा। और हमारे कुछ साथियों ने आज इस, इस बारे में भी कहा है, लेकिन इस पर सरकार वो बड़ा गंभीर विषय है। सबसे बड़ी शर्म की बात तो यह है कि इतने अधिकारी यहाँ पर होते हुए हल्द्वानी में सिटी मजिस्ट्रेट, एडीएम, आपको उसके बाद जो है एसडीएम है, सिटी मजिस्ट्रेट है और इतने सारे अधिकारी, डीएम यहाँ पर है, सारे अधिकारी होने के बाद एक अधिकारी जो है ज्ञापन लेने तक को नहीं आया है। मतलब इससे बड़ी शर्म की बात क्या हो सकती है। और हर आदमी अपना आ रहा है, सरकार के जो प्रतिनिधि आ रहे हैं और कुछ बात और बताते हैं, क्रेशर मालिक कुछ और बताते हैं। उनका कहना उनतीस रुपये फाइनल हो गया है। अब जब उनतीस रुपये फाइनल हो गया तो भैया आप लगाओ ना, अपने लिस्ट को नहीं लगा रहे हैं आप।
संग आ गए, इनका भी बहुत बहुत स्वागत है, ये भी हमसे जुड़े हुए हैं। लेकिन देखो, शासन प्रशासन आज दस दिन से कह रहे हैं, मतलब हमसे शासन वालों की भी बात चल रही है, प्रशासन की भी चल रही है, और जो भारतीय जनता पार्टी की सरकार है उनके नेता लोग भी हमसे कह रहे हैं कि पर रॉयल्टी का एक दिन में हो जाएगा, लेकिन आज दस दिन से नहीं हो पाया, क्योंकि सिर्फ एक पंद्रह स्टोन क्रेशर वाले हो या बीस स्टोन क्रेशर वालों के ऊपर लाखों के पब्लिक या किसी का कोई फ़ायदा नहीं हो पा रहा है। मतलब मतलब जो भी अगर शासन प्रशासन सुन रहा है सिर्फ क्रेशर वालों की सुन रहा है, वह क्रेशर वालों से मिनिमम रेट भी तय नहीं कर पा रहे हैं।
के हमारे कारोबार को प्रभावित हुए आज नौ दिन हो गए हैं और हमारा जो अनिश्चितकालीन हड़ताल आज तीसरा दिन है। आज हमने जो है वाहन स्वामी, वाहन ड्राइवर और वाहन जो मजदूर जो गाड़ी भरते हैं, हम लोगों ने महापंचायत बुलाई और महापंचायत में यह तय हुआ है कि हम अगले दो दिन जो है यहाँ पर अनिश्चितकालीन हड़ताल, अगर दो दिन तक हमारी सुनवाई नहीं होगी तो हम भूख हड़ताल में बैठ जाएंगे।
रुड़की के भारापुर भौरी गांव में बहुउद्देशीय शिविर का आयोजन किया गया, जिसमें भारी संख्या में लोगों ने लाभ उठाया। ये शिविर बीजेपी नेता मुनीष सैनी के अथक प्रयासों के बाद क्षेत्र में पहली बार लगाया गया। आपको बता दें कि मुनीष सैनी काफी समय से लोगों की सेवा में लगे हुए हैं, जिसका बड़ा लाभ स्थानीय लोगों को मिल रहा है। वहीं स्थानीय लोगों का कहना है कि अब से पहले कभी इस तरह का इस क्षेत्र में कोई बहुउद्देशीय शिविर का आयोजन नहीं किया गया था, पर आज मुनीष सैनी के अथक प्रयासों के बाद शिविर लगा है और इसका लाभ हर वर्ग के लोगों को मिल रहा है।
ये कलियर विधानसभा के लिए स्पेशली मेरे द्वारा निवेदन किया गया था माननीय जिलाधिकारी जी से और जो पहले हमारे माननीय मंत्री जी थे उनके आदेश के अनुसार उसी क्रम में चार कैंप जो हो यहाँ पे आयोजित होने थे, जिसमें से तीसरा कैंप आज आयोजित किया जा रहा है और चौथा कैंप जो हो इमली के अंदर 21 तारीख को आयोजित किया जाएगा। और लगातार जो हो, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी का एक बुरा मतलब क्रम में काम करती है और बिल्कुल एकदम अनुशासन में रह के काम करती है और धरातल तक प्रत्येक कार्यकर्ता को हमारी योजनाएं पहुंचानी होती है, उसी क्रम में कैंप लगाया जा रहा है और आगे भी भविष्य में इस तरह का आयोजन होता रहेगा।
नैनीताल में भी बैंक कर्मचारियों की हड़ताल से जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया। United Forum of Bank Union के नेतृत्व में बैंकों का निजीकरण किए जाने से खफा बैंक कर्मचारी दो दिन के लिए हड़ताल पर चले गए, जिससे ग्राहकों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। नैनीताल में बैंक कर्मचारियों ने केंद्र सरकार को आड़े हाथों लिया और जमकर अपनी भड़ास भी निकाली। एसबीआई सचिव गोकुल चंद्रा ने कहा कि केंद्र सरकार बेवजह बैंक के कर्मचारियों को परेशान कर रही है। बैंक कर्मचारियों ने कहा कि अगर सरकार ने निजीकरण की नीतियों को बंद नहीं किया तो वो सड़कों पर उतरकर आंदोलन करने के लिए मजबूर हो जाएंगे। आपको बता दें कि दो दिनों से लगातार बैंकों की हड़ताल कर्मचारी कर रहे हैं और सड़कों पर उतरे हुए हैं। केंद्र सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की जा रही है, जिससे आम जनता को भी तमाम दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। नैनीताल की भी ऐसी तस्वीरें सामने आई हैं, जहां पर बैंक कर्मचारी हड़ताल करते हुए सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी कर रहे हैं।
भारत सरकार जो हमारे सरकारी बैंक हैं उनका निजीकरण करने के लिए सदन में आ, बिल प्रस्ताव किया गया है, जिसको हमने मना किया, सरकार नहीं मानी। और जो सदन का हमारा बिल दिनांक 16 से शुरू हुआ है, आज उसका दूसरा दिन है, इसलिए हमने 16 और 17 में तारीखों में दो दिन ही हड़ताल में जाने का ऐलान किया। ये दो दिन की हड़ताल हमने निभाई भी है।
आईडीपीएल कैनाल गेट से श्यामपुर हाट बाजार तक राहगीरों को अब अंधेरे का सामना नहीं करना पड़ेगा। दरअसल एमडीडीए की तरफ से एक करोड़ चार लाख की लागत से लगाए गए 80 पोल पर लगी फैंसी स्ट्रीट लाइटें जगमगाने लगी हैं। विधानसभा अध्यक्ष प्रेमचंद अग्रवाल ने स्ट्रीट लाइटों का लोकार्पण कर दिया है। मौके पर ग्रामीणों ने श्यामपुर पुलिस चौकी के पास कार्यक्रम का आयोजन किया, जिसमें स्ट्रीट लाइटें लगवाने पर विधानसभा अध्यक्ष प्रेमचंद अग्रवाल का भव्य स्वागत और सम्मान किया गया। तो तस्वीरें आप देख रहे हैं, प्रेमचंद अग्रवाल ने लोकार्पण किया है। दरअसल अब लोगों को अंधेरे में नहीं जीना पड़ेगा। जो स्ट्रीट लाइटें हैं उनका लोकार्पण किया गया है, जिससे आईडीपीएल कैनाल गेट से श्यामपुर हाट बाजारों तक राहगीरों को अब अंधेरे का सामना नहीं करना पड़ेगा। एमडीडीए की तरफ से एक करोड़ चार लाख की लागत से 80 पोल जो हैं लगाए गए हैं, जिन पर फैंसी स्ट्रीट लाइट जगमगाने लगी है। तो ऐसे में सभी बेहद खुश नजर आ रहे हैं। मौके पर ग्रामीणों ने श्यामपुर पुलिस चौकी के पास कार्यक्रम का आयोजन किया, जिसमें स्ट्रीट लाइटें लगवाने पर विधानसभा अध्यक्ष प्रेमचंद अग्रवाल का भव्य स्वागत किया गया, उन्हें सम्मानित भी किया गया।
अभी जिस स्थल पर हम खड़े हैं, आज ये आईडीपीएल से लेके श्यामपुर क्रॉसिंग तक जो डिवाइडर बना हुआ है, उस पर हमने एक पथ प्रकाश व्यवस्था का कार्य किया है। उसका लोकार्पण का कार्यक्रम था। इसमें लगभग हमने जो है 80 पोल लगाए हैं और एलईडी लाइट भी लगाई है इसमें।
शहर के अतिरिक्त यदि गाँव में स्ट्रीट लाइट लगती है तो इससे अंदाज़ लगाइए कि मेरे क्षेत्र में कितना विकास हो रहा है। एमडीडीए के द्वारा मेरे इस ग्रामीण क्षेत्र में एक करोड़ पाँच लाख रुपए से अस्सी पोल यहाँ पे इतने सुंदर और इनका आप देखें डिजाइनिंग और ऑर्नामेंटल लगता है, बहुत खूबसूरत ये लगी है। आज इसका हमने लोकार्पण किया है।
थराली विधानसभा के अंतर्गत नारायणबगड़, थराली, कुलसारी आदि छोटे-छोटे बाजारों में हर रोज भारी ट्रैफिक जाम के कारण यात्रियों को परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो वहीं पैदल राहगीरों, स्कूली बच्चों, बुजुर्गों और बीमार लोगों के लिए पैदल चलना भी दूभर हो रहा है। बाजार में लोगों की तरफ से गलत तरीके से सड़क के दोनों तरफ अपने वाहनों को पार्क करने की वजह से लगातार जाम जैसी समस्याएं आम बनी हुई हैं। स्थानीय पुलिस के लिए भी दिन भर ये जाम सिरदर्द साबित रहा है। उत्तरकाशी में हर्षिल घाटी अपने प्राकृतिक सौंदर्य और खूबसूरत वादियों के लिए प्रसिद्ध है। तो वहीं सर्दियां शुरू होते ही यहाँ की खूबसूरती और ज़्यादा बढ़ जाती है। हालांकि अभी हर्षिल घाटी में ज़्यादा बर्फबारी नहीं हुई, लेकिन उसके बावजूद भी हर्षिल घाटी में तापमान शून्य डिग्री से नीचे पहुंच गया है, जिससे हर्षिल घाटी के नदी नाले और झरने जम गए हैं, जिससे गंगोत्री हाईवे के आसपास पहाड़ियों पर जमा पानी कांच की तरह अलग अलग रूप में दिख रहा है, जो सैलानियों को अपनी ओर आकर्षित कर रहा है। तो इस तरह की तस्वीरें लगातार देखने के लिए मिल रही हैं। दरअसल हर्षिल घाटी पे ठंड बहुत ज़्यादा होती है, हर साल बर्फबारी होती है। ये तस्वीरें आप देख रहे हैं। उत्तरकाशी में हर्षिल घाटी अपने प्राकृतिक सौंदर्य और खूबसूरत वादियों के लिए लगातार प्रसिद्ध रहती है। तो ऐसे में जहां इसकी खूबसूरती और ज़्यादा बढ़ जाती है, तो वहीं दूसरी तरफ हर्षिल घाटी में ज़्यादा बर्फबारी नहीं हुई, लेकिन उसके बावजूद भी हर्षिल घाटी में तापमान शून्य डिग्री से नीचे पहुंच गया है, जिससे हर्षिल घाटी के नदी नाले और झरने जम गए हैं। गंगोत्री हाईवे के आसपास पहाड़ियों पर जमा पानी कांच की तरह अलग अलग रूप में दिख रहा है, जो सैलानियों को अपनी ओर आकर्षित भी कर रहा है। तो उत्तरकाशी में सर्दियां शुरू होते ही ठंड बढ़ गई है, नदी नाले पूरी तरह से जमने लगे हैं।
उबला टगनौर क्षेत्र में ठंड का दौर शुरू हो चुका है और यहाँ पर रात के समय माइनस डिग्री में तापमान जा रहा है और आ, पानी भी जमना यहाँ शुरू हो चुका है और पाइपों में सुबह के टाइम पे पानी नहीं आ रहा है, पूरा जमा हुआ है। और यहाँ लोग अभी इस टाइम पे दिसंबर के महीने में प्रोनिंग का टाइम होता है और लोग सुबह के टाइम पे बगीचों में प्रोनिंग भी नहीं कर पा रहे हैं और यहाँ पे काफ़ी ही सूखी और सर्द हवाएं चल रही है।
चमोली में दत्तात्रेय जयंती के अवसर पर क्षेत्र की सभी देवियों की डोलियां सती मां अनुसुईया के दरबार पहुंची। मां अनुसुईया मंदिर में दत्तात्रेय जयंती पर पूरे भारत से हर साल निसंतान दंपति और भक्तजन अपनी मनोकामना पूर्ण करने के लिए मां के दर्शन करने पहुंचते हैं। जिला प्रशासन ने मेले के दौरान पूरे पैदल मार्ग पर भी सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए। बता दें कि पौराणिक काल से दत्तात्रेय जयंती पर हर साल दो दिवसीय मेला लगाया जाता है।
2022 की विधानसभा चुनाव को लेकर सभी पार्टियाँ अपनी तैयारी में जुटी हुई हैं। वहीं इस तैयारियों को लेकर प्रशासन भी पूरी तरह से तैयार है। आने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर हरिद्वार डीएम डॉक्टर विनय शंकर पांडे ने किस तरह तैयारियाँ की हुई हैं, चलिए आपको दिखाते हैं।
हमारे साथ हरिद्वार के जिलाधिकारी डॉक्टर विनय शंकर पांडे जी मौजूद हैं। विधानसभा 2022 की सरगर्मियाँ तेज हैं, प्रशासन की क्या तैयारियाँ हैं, बात करते हैं। सर, आपका स्वागत है News World India में। सर, 2022 चुनाव को लेकर बिगुल बज चुका है, सरगर्मियाँ तेज है, प्रशासन की क्या तैयारियाँ हैं?
देखिए, इस 2022 का जो सामान्य निर्वाचन है और उसकी जो प्रारंभिक तैयारियाँ होती हैं, माननीय निर्वाचन आयोग के आदेशानुसार वो सारी तैयारियाँ लगातार की जा रही हैं। और जब माननीय निर्वाचन आयोग द्वारा इसकी विधिवत घोषणा की जाएगी तब उसके उपरांत वो आपको तैयारियाँ दिखने भी लगेंगी। लेकिन हमारा जो इंटरनल होमवर्क है वो निर्देशानुसार जो उसकी टाइम लिमिट है, सबसे महत्वपूर्ण देखिए इसमें होता है एक नवंबर से जो हमारा ई रोल अपडेशन का काम चल रहा है, जिसमें मतदाता संक्षिप्त पुनरीक्षण कहते हैं, और जिसमें 30 नवंबर तक की तिथि थी, और जिसमें जो लोग वोटर छूट गए हैं या जिन जिनको किसी अपनी रोल लिस्ट से नाम कटवाना है, नाम का परिवर्तन शुद्धिकरण जिसका होता है, या कोई बूथ चेंज होना है, वो सारी प्रक्रिया फॉर्म प्राप्त हो गए थे। और तकरीबन सतहत्तर हज़ार इस तरह के प्रार्थना पत्र प्राप्त हुए थे। और ये बड़ा ही हर्ष का विषय है कि हमारे 18 साल जिन लोगों की कंप्लीट फर्स्ट जनवरी 2022 को हो रहे हैं, उनको भी अवसर मिला है, तो उन लोगों ने भी इसमें अप्लाई किया है। तो इस वक्त वो उसके अपडेशन का काम चल रहा है और जैसा कि आप विदित है कि पाँच जनवरी को इसका प्रकाशन होगा। इसी प्रकार से जो प्रबंधन होता है, कितने कर्मचारी चुनाव में ड्यूटी में लगेंगे, सभी विभागों से उसकी सूचनाएँ प्राप्त की जा रही हैं और उसके भी डिजिटाइजेशन का कार्य चल रहा है। कितने व्हीकल की आवश्यकता होगी, मतदान केंद्रों पर क्या स्थिति है, उसके भी हम लोग लगातार हमारी जो टीम्स हैं, हमारे जो रिटर्निंग ऑफिसर्स हैं, एस डी एम्स हैं, वो दे सूचनाएँ दे रहे हैं कि किस मतदान केंद्र पर कोई कमी तो नहीं है। जो मिनिमम एश्योर्ड फैसिलिटी की बात होती है, चाहे ड्रिंकिंग वाटर की, दिव्यांग मतदाताओं के लिए रैंप की, प्रकाश की व्यवस्था, बिल्डिंग की हालात, इन सब पर भी कार्य चल रहा है। तो कुल मिलाकर जो प्रिपरेटरी तैयारी होती है वो सारी तैयारियां हमारी युद्ध युद्ध स्तर पर उस पर कार्य चल रहा है।
सर, बात करें कि हर बार चुनाव जब भी आता है तो बाहुबली और धनबल और शराब माफिया सक्रिय हो जाते हैं। इसको रोकने के लिए डॉक्टर विनय शंकर प्रसाद पांडे जी जो एक तेज तर्रार जिलाधिकारी माने जाते हैं, उनकी क्या तैयारियाँ अलग से?
देखिए, ये जो, जो आपने जिन बिंदुओं को बताया है, ये विशुद्ध रूप से लॉ एंड ऑर्डर से जुड़े विषय हैं।
और इसमें हम लोगों ने जो एक सेट ड्रिल होती है उसके हिसाब से सभी संबंधित विभाग हैं, चाहे वो हमारा आबकारी विभाग हो, पुलिस डिपार्टमेंट हो, उनको बड़े स्पष्ट निर्देश हैं कि आप इन चीज़ों पर विशेष गतिविधियों पर ध्यान रखें। और एज ए डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट तो मैं कह सकता हूँ कि कम से कम Uttarakhand और हमारे हरिद्वार में कोई ऐसी कोई माफिया, धन बल, इसका ऐसा कोई अभी तक कोई इशू पहले भी नहीं आया है और काफ़ी शांतिपूर्ण प्रदेश है, शांतिपूर्ण हमारा ज़िला भी है। हम लोगों ने अभी इंटर बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट के जो जिला मजिस्ट्रेट होते हैं उनके साथ भी, जैसे सहारनपुर के साथ और बिजनौर के साथ बैठक हो गई है, मुजफ्फरनगर के साथ भी बैठक होने वाली है, तो आपस में कोऑर्डिनेशन रखने के लिए भी हम लोग कार्य कर रहे हैं।
सर, जैसे यहाँ हरिद्वार में ग्यारह विधानसभाएं हैं, इनमें से सबसे ज़्यादा सेंसिटिव कौन सी विधानसभा को मानते हैं आप?
देखिए, पूरा निर्वाचन सेंसिटिव होता है, चाहे वो कोई पर्टिकुलर विधानसभा हो, निर्वाचन का हर कार्य बहुत ही सेंसिटिव, बहुत ही संवेदनशीलता से, केवल एकमात्र ये नहीं लगाया जाना चाहिए कि वहाँ कोई लाइन ऑर्डर की प्रॉब्लम है या वहाँ कोई ऐसा खतरा है जो और हाइपर क्रिटिकल वो हो, ऐसा नहीं होता। देखिए, निर्वाचन का जो संपूर्ण कार्य होता है बहुत ही सेंसिटिव होता है। जिस शब्द का आपने इस्तेमाल किया उसमें हर कर्मचारी को, हर पुलिस पर्सनेल को और उस कार्य में लगे हुए सभी लोगों को बहुत ही सेंसिटिव होकर कार्य करना पड़ता है। प्रयास ये होना चाहिए कि अधिक से अधिक लोग मतदान में प्रतिभाग करें, स्वतंत्र और निष्पक्ष मतदान हो। और जहाँ तक आपके प्रश्न पूछने का जो आशय था, तो ये जब इलेक्शन डिक्लेयर हो जाता है और नॉमिनेशन की प्रक्रिया चलने लगती है, किस जगह से कौन कैंडिडेट आ रहा है उसके आधार पर ही तय होता है कि किस किस क्षेत्र पर ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता है, कौन ज़्यादा संवेदनशील इलाका है या कौन नहीं है।
सर, आखिरी सवाल, हम भी लंबे समय से चुनाव को कवर करते आ रहे हैं, क्या इस बार कुछ अलग से देखने को मिलेगा जिलाधिकारी द्वारा महोदय?
नहीं, देखिए, निर्वाचन की जो प्रक्रिया होती है इसमें कोई आप अपना इनिशिएटिव जैसा कोई इशू नहीं होता। माननीय निर्वाचन आयोग द्वारा निर्वाचन प्रक्रिया के प्रारंभ होने से लेकर और उसकी समाप्ति तक के सभी चीज़ें बहुत ही विस्तार के साथ उनके गाइडलाइंस होती हैं। हमारे रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट की सारी व्यवस्थाएं हैं, समय समय पर माननीय निर्वाचन आयोग की जारी हुई गाइडलाइन होती हैं और बड़ी विस्तृत और बहुत ही मतलब इतनी इतनी क्लैरिटी होती है उसमें कि उस उस कार्य में लगे हुए लोग यदि एक एक लाइन का अक्षरशः पालन करें तो निर्वाचन स्वतंत्र और शांतिपूर्ण संपन्न कराने में किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं आती है। और साथ ही साथ यदि माननीय निर्वाचन आयोग द्वारा कोई इनिशिएटिव लिया जाता है तो तदनुरूप कार्य करें।
धन्यवाद। तो ये थे हमारे साथ जिला अधिकारी महोदय डॉक्टर विनय शंकर पांडे जी, जिन्होंने बताया कि चुनाव की किस तरीके से पूर्ण रूप से तैयारियां कर ली गई है और युद्ध स्तर पर तैयारियां जारी हैं। अपने सहयोगी वसीम के साथ Mohammad Azeem, news world India, Haridwar.
और इसी के साथ फिलहाल खबरों में इतना ही। आप बने रहिए News World India के साथ।